सीबीएसई ने एडिशनल प्रैक्टिस पेपर अभी अभी रिलीज किया है जिसका लेवल डिफिकल्ट है, और सीबीएसई ने सैंपल पेपर रिलीज किया था अप्रैल में जिसका लेवल क्या था, इजी था। तो लास्ट टू इयर्स भी उन्होंने ना सैंपल पेपर और एडिशनल प्रैक्टिस पेपर रिलीज किया था। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे कि लास्ट टू इयर्स में इन दोनों का लेवल क्या था, फाइनल एग्जाम कैसे आया था और इस साल एग्जाम कैसे आ सकता है और हम कैसे प्रेपरेशन करेंगे ताकि हमारे पूरे मार्क्स आए। सबसे पहले आप क्या करोगे, डाउनलोड करोगे एडिशनल प्रैक्टिस पेपर को। आप गूगल पे जाओगे, वहां पे लिखोगे additional practice paper class twelfth CBSE, तो वहां पे लिंक आ जाएगा गूगल में, उसको क्लिक करोगे तो आपको एक पेज आ जाएगा सीबीएसई का जिसमें आपको सारे प्रैक्टिस पेपर मिल जाएंगे। वहां से आप डाउनलोड कर सकते हो किसी भी सब्जेक्ट का। अगर आप डाउनलोड कर लोगे ना प्रैक्टिस पेपर तो आपको एक चीज़ तो समझ आ जाएगा कि जो उन्होंने सैंपल पेपर दिया था ना अप्रैल में और जो अभी प्रैक्टिस पेपर दिया है उन दोनों का पैटर्न क्या है, सेम है। तो सीबीएसई ने ये चीज़ कंफर्म कर दी है, जो इस बार एग्जाम आएगा उसका पैटर्न क्या रहेगा, इन जैसा ही रहेगा। नेक्स्ट अगर हम बात करें हिस्ट्री की, लास्ट टू इयर्स 2022 बोर्ड्स और 23 बोर्ड्स में भी उन्होंने ना सीबीएसई ने सैंपल पेपर और एडिशनल प्रैक्टिस पेपर रिलीज किया था। मैंने सैंपल पेपर और एडिशनल प्रैक्टिस पेपर दोनों के वीडियोस बनाए थे, आप देखना चाहते हो तो आपको यूट्यूब में मिल जाएंगे। जो सैंपल पेपर था ना उसका लेवल क्या था, इजी ही दिया था, और एडिशनल प्रैक्टिस पेपर का लेवल क्या था, डिफिकल्ट था। लास्ट ईयर्स उन्होंने क्या किया था, ये जो पेपर थे थोड़े लेट डाले थे और इस साल इन्होंने जल्दी रिलीज कर दिए हैं ये पेपर, ठीक है। और जब फाइनल एग्जाम आया था ना तो फाइनल एग्जाम का लेवल ना सैंपल पेपर से मैच किया लास्ट टू इयर्स, और उसका लेवल क्या था, इजी था। तो इस बार भी मैं क्या करूंगा, सैंपल पेपर और एडिशनल प्रैक्टिस पेपर के वीडियोस बना दूंगा। दिसंबर तक आपको दोनों वीडियोस मिल जाएंगे। अगर थर्ड बात करें लेवल की कि इस बार का पेपर किस लेवल का आ सकता है, जो सीबीएसई का सैंपल पेपर था वो तो ईजी आया है और एडिशनल प्रैक्टिस पेपर डिफिकल्ट है। आपको एडिशनल प्रैक्टिस पेपर से डरना नहीं है। ये नॉर्मली सीबीएसई आपकी नॉलेज को टेस्ट करने के लिए ये सैंपल पेपर देते हैं प्रैक्टिस वाला। नॉर्मली इससे क्वेश्चंस नहीं आते इस लेवल के, जिस लेवल से क्वेश्चंस आते हैं वो सैंपल पेपर जो उन्होंने पहला सैंपल पेपर रिलीज किया होता है उसी लेवल के क्वेश्चन आते हैं। और मुझे लगता है इस बार भी एग्जाम क्या होगा, सैंपल पेपर के अकॉर्डिंग ही बनेगा और इसका लेवल ईजी होगा। इस बार 50% कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चन इंक्लूड हुए हैं, तो हमें क्या करना है, अच्छे से प्रिपरेशन करना है ताकि हम जैसे भी पेपर आए उसको ईजिली कर पाए। नॉर्मली जो पेपर आता है ना 60% क्या होता है, उस बिल्कुल ईजी होता है और 40% मॉडरेट या हार्ड हो सकता है। एक दो क्वेश्चन डिफिकल्ट आ सकते हैं, तो हमें प्रेपरेशन पूरा रखना है। फोर्थ पॉइंट है हाउ टू प्रिपेयर। आपको अभी जो ये सैंपल पेपर है और एडिशनल प्रैक्टिस पेपर, इसके बारे में सोचना नहीं है। आपको दिसंबर तक क्या करना है, सारा सिलेबस कंप्लीट करना है। आपको एनसीईआरटी पढ़नी है, मैंने Quick Revision की वीडियोस बनाई है, उसके साथ आप एनसीईआरटी पढ़ सकते हो, आप PYQ सॉल्व कर सकते हो, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कर सकते हो, और मैं कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चंस भी जल्दी ही लाऊंगा।
और अगर आपको सैंपल पेपर की बुक चाहिए तो आप ये जो सैंपल पेपर की बुक है शिवदास की ten years board paper with e solution, ये मेरी रिकमेंडेड बुक है, ये बुक आप खरीद सकते हो। नॉर्मली जो भी क्वेश्चंस आते हैं ना हर साल 60 से 70% वो क्या होते हैं, PYQ होते हैं। तो इसमें आपको ना 10 इयर्स के बोर्ड पेपर, तो ये एक ऐसी बुक है जिसमें आपको बोर्ड पेपर, पेपर मिल जाएंगे लास्ट 10 इयर्स के, इसमें आपके सारे PYQ भी कवर हो जाएंगे। साथ में आपको ये जो सैंपल पेपर है CBSE का ये भी मिल जाएगा सॉल्ट, और 4 प्रैक्टिस के लिए भी आपको सैंपल पेपर मिल जाएंगे। तो आप ये बुक खरीद सकते हो प्रैक्टिस के लिए, और इसका प्राइस सिर्फ वन ट्वेंटी रुपीज़ है। इतने लो प्राइस में आपको कोई भी सैंपल पेपर की बुक नहीं मिलेगी, तो आप आज ही ये बुक अमेजॉन से खरीद सकते हो। कमेंट और डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। वीडियो के एंड में मैं यही कहना चाहता हूं कि स्टूडेंट्स के अभी मिड टर्म एग्जाम है, मैंने बायोलॉजी और केमिस्ट्री के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के वीडियो बनाए हैं, तो मिड टर्म से पहले वो वीडियो डेफिनेटली देख के जाना, आपके अच्छे मार्क्स आएंगे। ऑल the best, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।